तो दोस्तों आप लोग इंतजार कर रहे होंगे नई वाली dzire के ऊपर, और बहुत लोग जो है मुझसे पूछ भी रहे थे कि नई वाली dzire कब आने वाली है। तो जो नई dzire है वो लॉन्च हो चुकी है, उसकी जो प्राइसिंग वगैरह है वो भी आ चुकी है, और उसकी जो लुक था, उसका जो शोकेस था वो तो पहले ही मीडिया को दिखा दिया था मारुति ने, पर अब जो है उसकी प्राइस वगैरह भी जो है उसकी लॉन्च कर दी है। तो चलिए जान लेते हैं इस वीडियो में उसकी क्या प्राइस है और क्या फीचर्स जो है आपको इस dzire के अंदर मिल जाते हैं नई dzire के अंदर। तो दोस्तों मैं हूं दिवेश और आप देख रहे हैं टेक्निकल गुरुदेव। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल की। तो फ्रंट प्रोफाइल में आपको सबसे पहले जो देखने को मिलता है वो है इसका न्यू ग्रिल। जो इसका ग्रिल है वो पहले से चेंज किया गया है। उसके बाद जो अगली चीज आपको देखने को इसमें मिलती है वो है इसकी हेडलाइट। न्यू प्रोजेक्टर हेडलाइट आपको इसके अंदर देखने को मिलती है जो कि एल ई डी डी आर एल्स के साथ आती है। उसके बाद आप नीचे थोड़ा सा ध्यान देते हैं तो आपको जो बम्पर है वो भी नया मिलता है और जो फॉग लैंप है वो भी रीडिजाइन की गई है। और दोस्तों ये सारी चीजें मिलके गाड़ी को फ्रंट से काफी प्रीमियम लुक देती है और काफी अच्छी जो है आगे से अब ये लगती है। उसके बाद बात कर लेते हैं इसके साइड प्रोफाइल की। तो जो साइड प्रोफाइल है वो बिल्कुल सेम है पहले की तरह, कुछ ज्यादा उसमें फर्क है नहीं। बस उसकी जो अलॉय व्हील्स है वो पंद्रह इंच के एक नए अलॉय व्हील्स उसके अंदर लगाए गए हैं, जिसकी वजह से आपको एक नया लुक इसमें थोड़ा सा देखने को मिल जाता है। उसके बाद बात कर लेते हैं इसके बैक प्रोफाइल की। तो बैक प्रोफाइल के अंदर आपको जो है थोड़ी बहुत चेंजेस मिल जाते हैं, जैसे कि जिसकी लाइट है वो टेल लैंप वगैरह वो जो है थोड़ी बहुत चेंज की गई है। पर जो इसका जो चॉप्ड लुक था पहले से, जो इसकी जो डिग्गी है, आप मैं बोलता हूं अगर शुद्ध भाषा में, तो जो इसकी डिग्गी है वो ऐसा लगता है कि ऊपर से किसी ने काट दी हो, और वो एक चॉप्ड लुक जो है पीछे से देखने को मिलता है, जो कि सेकंड जनरेशन dzire में भी मिलता है और वही सेम जो है लुक इसमें मिलता है, जो कि मुझे बिल्कुल भी अच्छा लगता है। अगर आप बताइए कमेंट में कि आपको जो है फर्स्ट जनरेशन जो dzire थी जिसका लुक ऐसा नहीं था, वो चॉप्ड लुक में नहीं थी, वो थोड़ी जो है एक सर्कुलर एक अच्छी फिनिशिंग सी लगती थी वो देखने में। मैंने खुद वो जो dzire है वो चलाई है, मेरे पास थी, तो मुझे वो वाली dzire ज़्यादा अच्छी लगती थी पीछे से देखने में। तो आप मुझे बताइए कि आपको कौन सी अच्छी लगती थी, ये वाली नई dzire जो है पीछे से अच्छी लगती है या फिर जो फर्स्ट जनरेशन dzire आई थी वो आपको अच्छी लगती है। उसके बाद बात करते हैं इसके interior की। तो interior में जो है आपको स्लाइटली रूमी कैबिन जो है देखने को मिलेगा, क्योंकि थोड़ी सी ज्यादा जगह हो गई है, इसका व्हील बेस जो है वो बढ़ा दिया गया है। उसके बाद आपको सबसे पहले नजर जाती है इसकी टच स्क्रीन पे। इसके अंदर आपको मिल जाती है टच स्क्रीन, जिसको आप अपने एंड्रॉयड और एप्पल के फोन से जो है कनेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको इसके अंदर मिल जाता है ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल, जो कि काफी अच्छी बात है। उसके बाद जो स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल वगैरह जो है आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। उसके बाद जो इसका कलर टोन है वो भी ब्लैक एंड बेज कलर में है, जो कि काफी अच्छा लगता है देखने में। उसके बाद जो इसकी क्वालिटी है वो पहले से काफी इंप्रूव की गई है, और जो इसकी फिटिंग वगैरह है, जो इसकी फिनिशिंग है वो भी थोड़ी अच्छी है पहले से, तो उस वजह से एक प्रीमियम लुक जो है एक गाड़ी अंदर से दे देती है। और जैसा कि मैंने बताया कि इसका जो व्हील बेस है वो पहले से थोड़ा बढ़ाया गया है, और उसी वजह से रियर पैसेंजरों के लिए भी थोड़ी सी ज्यादा स्पेस अंदर मिल जाती है। और अब ये गाड़ी जो है फाइव पैसेंजर के लिए बिल्कुल कंफर्टेबल एक एक car बन चुकी है। जो पहले थोड़ी सी प्रॉब्लम थी वो इस बार इन्होंने थोड़ा सा व्हील बेस बढ़ा के जो है पूरी कर दी है। उसके बाद बात कर लेते हैं इसके Engine की। तो इसका जो Engine है वो बिल्कुल सेम है, वन पॉइंट टू लीटर का पेट्रोल Engine जो कि आपको दे देता था तिरासी बी एच पी की पावर। उसके बाद जो डीजल Engine है वो भी सेम ही है, one point three diesel engine जो कि आपको चौहत्तर बी एच पी की जो है पावर दे देता था।
पर इसका जो माइलेज है वो थोड़ा सा बढ़ाया है। कंपनी बोलती है कि आपको पेट्रोल में बाईस किलोमीटर पर लीटर का माइलेज जो है गाड़ी दे देगी और डीजल में आपको अट्ठाईस किलोमीटर पर लीटर का जो माइलेज जो है आपको गाड़ी दे देगी। तो इसका जो माइलेज है वो क्यों बढ़ाया और कैसे बढ़ाया उसके ऊपर बात कर लेते हैं। तो अब जो गाड़ी है ये बलेनो और इंग्लिश के प्लेटफॉर्म पर बेस्ड है और उस वजह से जो गाड़ी है वो थोड़ी हल्की हो गई है। पचासी किलो के लगभग तो पेट्रोल की जो गाड़ी है वो हल्की हो गई है और सौ किलो के लगभग जो डीजल की गाड़ी है वो हल्की हो गई है। तो दोनों का जो वजन है वो कम हो गया है और उसी वजह से जो उसका एवरेज है वो थोड़ा सा बढ़ गया है। उसके बाद बात कर लेते हैं कंफर्ट की। तो कंफर्ट में जो है मैं आपको दो मॉडल बताऊंगा, we x आई और वी डी आई के अंदर आपको क्या मिलता है और उसके बाद आपको बताऊंगा कि जेड डी आई प्लस के अंदर आपको जो है क्या मिल जाता है और जेड एक्स आई प्लस के अंदर आपको जो है क्या मिल जाता है। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा we x आई और वी डी आई के अंदर आपको क्या मिलता है। तो कंफर्ट में आपको मिलता है रियर एसी वेंट आपको मिल जाता है, रियर सेंट्रल आर्मरेस्ट आपको मिल जाता है, रिमोट कीलेस एंट्री आपको मिल जाती है, जो कि काफी अच्छी बात है। और मुझे ये सबसे अच्छा फीचर लगा है कि आपको कीलेस एंट्री जो है वी डी आई मॉडल के अंदर आपको मिल जाती है। उसी के साथ आपको मिल जाता है एक सेंट्रल लॉकिंग और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ट्रंक ओपनिंग आपको मिल जाती है। हाइट एडजस्टमेंट फॉर ड्राइवर, अब आप ड्राइवर की सीट की जो हाइट है उसको भी एडजस्ट कर सकते हैं, तो ये भी काफी अच्छी बात है जो कि वी डी आई मॉडल के अंदर उन्होंने दी है। और आपको मिल जाता है पावर ऑपरेटेड ओ आर वी एम और उसी के साथ आपको मिल जाता है ऑल पावर विंडो। उसके बाद बात कर लेते हैं कि जेड एक्स आई प्लस के अंदर आपको क्या मिलता है। ये चीजें तो आपको मिलेंगी ही मिलेंगी, पर एक्स्ट्रा और क्या मिलता है उसके ऊपर अब बात कर लेते हैं। तो अब बात कर लेते हैं जेड डी आई प्लस की। तो इसके अंदर आपको मिल जाती है ऑटो हेडलैम्प्स जो कि आती हैं फॉलो मी होम फंक्शन के साथ। उसी के साथ आपको मिल जाता है पुश स्टार्ट स्टॉप बटन जो कि काफी अच्छी बात है। उसी के साथ आपको मिल जाता है ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल और इलेक्ट्रिकली फोल्डिंग ओ आर वी एम। तो ये सारे फीचर्स आपको जेड डी आई प्लस के अंदर मिल जाते हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कुछ अच्छी चीजों और बुरी चीजों के बारे में जो कि मुझे इस car के बारे में लगी। तो सबसे पहले बात करते हैं कुछ अच्छी चीजों के बारे में। तो पहली चीज जो मुझे अच्छी लगी है वो है इसका एक्सटीरियर। अब पहले से काफी अप मार्केट जो है एक्सटीरियर कर दिया है और आगे से देखने में काफी प्रीमियम लुक देता है। उसी के साथ फीचर पैक्ड कैबिन, इसका जो कैबिन है उसमें बहुत सारे फीचर जो है इस बार दिए हैं। उसी के साथ ये जो गाड़ी है वो most fuel efficient diesel car in India बन चुकी है अब तक। उसी के साथ आपको मिल जाता है फाइव स्पीड का A M T gear box जो कि आपको मिल जाता है सारे मॉडलों में, लगभग सारे मॉडलों में, बस एल मॉडल को छोड़ के, मतलब एल एक्स आई और एल डी आई को छोड़ के बाकी जितने भी मॉडल हैं, जितने भी variant हैं इस car के, उस हर variant में आपको ऑटोमेटिक गियर बॉक्स जो है इसमें अंदर मिल जाता है, जो सबसे अच्छी बात इस गाड़ी की इस बार लगी। और अब हर एक बंदा जो है वी डी आई मॉडल हो, चाहे जेड डी आई मॉडल हो, चाहे we x I model हो, उन सब में जो है अब एक ऑटोमेटिक car को भी ले सकता है। उसके बाद जो अगली चीज है वो है कि इसमें स्टैंडर्ड कर दिए हैं अब dual airbag, A B S with E B D and brake assist. और ये इस बार सेफ्टी पे काफी फीचर दिया है मारुति ने, और अब देना भी चाहिए कि हम लोग जो है हर बार माइलेज पे ही ध्यान देते हैं और माइलेज की वजह से ऐसी गाड़ी खरीद लेते हैं जिसमें कि जो सेफ्टी फीचर्स नहीं होते हैं। पर इस बार मारुति ने जो है स्टैंडर्ड कर दिए हैं कि सब में A B S, E B D और ब्रेक असिस्ट आएगा। तो ये जो चीज़ है बहुत अच्छी चीज़ है और मारुति को इन चीज़ों में ध्यान देना ही चाहिए था पहले से, पर अब दे लिया है तो अब आगे के लिए बहुत अच्छा है हम लोगों के लिए और थोड़ा सा सुधार आना भी चाहिए। उसका जो अगली चीज़ है वो है रियर एसी वेंट। अब रियर में जो है एसी वेंट दे दिया है। वैसे इसकी एसी काफ़ी अच्छी थी, पहले कूलिंग काफ़ी अच्छी करता था, पर अब थोड़ी ज़्यादा करेगा।
और अच्छी कूलिंग जो है आपको अंदर मिल जाएगी, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। उसके बाद जो अगला फीचर है वो है इसका बूट स्पेस साठ लीटर जो है और बढ़ा दिया है। अब ये जो फीचर है ये बैड चीज़ों में भी आता है, गुड चीज़ों में भी आता है। अब गुड में इसलिए थोड़ा सा कम से कम बढ़ाया तो है, अब बैड चीज़ों में इसलिए आता है ये क्योंकि अभी भी ये कुछ इसके जो कॉम्पिटिटर है, जो कुछ कार हैं इसके कॉम्पिटिटर, उनसे अभी भी जो इसकी बूट स्पेस है वो छोटी है, तो उसके कॉम्पिटिटर में देखा है तो उससे अब ये बैड चीज़ों में भी आता है और थोड़ा सा बढ़ाया है पहले से, तो कुछ अच्छा किया है मारुति ने, तो उसको अप्रिशिएट करना चाहिए इसके लिए तो एटलीस्ट। तो अब उसके बाद बात कर लेते हैं बैड चीज़ की। तो अभी तक मेरे को car चलाने को तो मिली नहीं है, पर देखने में जो मेरे को सबसे बुरी चीज़ इसके अंदर लगती है वो है इसका रियर लुक। जो चॉप्ड लुक इसके अंदर जो मिलता है, जो कि मैं आपको बता चुका था, इसकी जो डिग्गी है वो पीछे से कटी हुई सी लगती है, जो कि मुझे सेकंड जनरेशन dzire में भी नहीं अच्छा लगता था और इसमें भी मुझे नहीं अच्छा लगता। तो ये जो लुक है वो मुझे सबसे बुरा लगता है। बाकी इसमें मुझको अभी तक तो कोई कमी नहीं दिखाई दे रही है। फीचर्स वगैरह भी इसमें पूरे फीचर्स जो है आपको देती है car. और car की जो प्राइस है वो थोड़ी सी बड़ी है, क्योंकि इसमें जो फीचर्स वगैरह जो है अब स्टैंडर्ड करे हैं बहुत सारे फीचर्स, तो उन चीज़ों के लिए तो अब प्राइस तो वैसे भी बढ़ना ही था। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस car की प्राइस की। तो प्राइस में अगर आप पेट्रोल गाड़ी लेते हैं तो पेट्रोल गाड़ी स्टार्ट होती है चार पॉइंट चार पाँच लाख से लेके आठ पॉइंट चार पाँच लाख तक जाती है। और अगर आप डीजल की variant लेते हैं तो डीजल का जो variant है वो छह पॉइंट चार पाँच लाख से लेके नौ पॉइंट चार पाँच लाख तक जाता है। बाकी जो सारी variant है उनकी एक बिल्कुल कितनी फिक्स प्राइस है क्या है, ये जो है मैं आपको साइड में स्क्रीन पर दिखा देता हूँ, तो आप स्क्रीन पर देख लीजिए कि कौन सी variant की कितनी प्राइस है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और मुझे कमेंट में बताएं कि आपको dzire ये वाली जो नई आई है थर्ड जनरेशन dzire आपको अच्छी लगी या नहीं लगी, और अगर अच्छी लगी तो क्यों लगी, और अगर आपको अच्छी नहीं लगी तो क्यों नहीं लगी, उसकी वजह भी आप मुझे नीचे बताइए, मुझे अच्छा लगेगा। और मेरे वीडियो के बारे में कोई सजेशन हो, कोई राय हो मेरे लिए, तो वो भी आप मुझे कमेंट में बताइए, जिससे मैं अगली बार उस चीज़ को सुधार कर सकूँ। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और अगर आपको वीडियो नहीं अच्छी लगे तो आप डिसलाइक कर सकते हैं, पर यार थोड़ी बहुत मेहनत की है आप लोगों के लिए, तो उसके लिए थोड़ा सा अगर आप लाइक करेंगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा। उसी के साथ अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें, और साइड में आपको नोटिफिकेशन बेल का आइकन दिख जाएगा, उस बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे अगली बार मैं कोई भी वीडियो डालूंगा उसकी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगी। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। Thank you, support us India.